चौकीदार को रहना चाहिए। चौकीदार को जब सुबह में यहाँ बुलाया गया तो चौकीदार जब आए यहाँ सुबह में, चौकीदार साहब बोले क्या जो बजरंगबली कहाँ चले गए थे, बजरंगबली खैनी खाएंगे, बजरंगबली चाय पियेंगे, इस तरह का भाषा नास्ती बात वाला बात करने लगा।
नास, नास्तिक वाला बात करने लगे।
पब्लिक यहाँ बड़ा मूवमेंट खराब हो गया। फिर किसी तरह उसको समझा बुझा करके शांत किया गया। चौकीदार यहाँ से भाग गया।
नए भारत की नई घटना बताने जा रहे हैं। जी हाँ, हमारे सामने एक हनुमान मंदिर है। ये Darbhanga जिला के अंतर्गत बिरौल प्रखंड में आता है, जो जगन्नाथपुर ओपी से सटा हुआ है। बगल में जगन्नाथपुर ओपी है। आज यहाँ देर रात, कल की रात में लगभग लाखों की चोरी हो गई है। दान पेटी तोड़कर आभूषण जितना भी था, सर में क्या क्या चोरी हुआ है।
बर्तन। पूर्व सरपंच जगन्नाथपुर, हमारे यहाँ जगन्नाथपुर चौक पर मंदिर पर में कल कल की रात में ताला, मेन गेट का ताला तोड़ के और बजरंगबली का जो मूर्ति है उसमें जो मुकुट लगा हुआ था, मुकुट, गला में गला में सोना का चेन, हाथ में बाला, ये सब निकाल लिया गया। उसके बाद बर्तन दान, दो दान बक्स था, दोनों दान बक्स का ताला तोड़ दिया गया और एक साल वर्ष से लगभग दान दान पेटी खुला नहीं था, वो दान पेटी में से जो भी था वो निकाल लिया गया। उसके बाद जबकि हमारे बगल में ही पुलिस ओपी है, लेकिन कल हम लोग थाना को खबर किए, कल शाम में थाना आई और अपना खाना पूरी करके चली गई। यहाँ कोई रात्रि गश्ती नहीं होता है, कुछ नहीं होता। आए दिन यहाँ बराबर चोरी होते ही रहता है। विगत एक महीना पहले एक सीएसपी की दुकान है, उसमें ताला, मेन गेट का ताला तोड़ के वहाँ से भी लाखों का उसका जितना भी कंप्यूटर वम्प्यूटर था वो सब मैक कैमरा सब चोरी करके ले गया। उसमें भी थाना कुछ नहीं किया। बड़ी दुख की बात है, जब से कैंप आई है तब से मेन गेट का ताला तोड़ा जा रहा है। जब कैंप नहीं था तो पीछे से सीन काटा जा रहा था। बहुत दुख के साथ प्रशासन से हमारी मांग है, यहाँ रात्रि गश्ती होना चाहिए। यहाँ की जितने दुकानदार हैं सब अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं, सब मन बना रहे हैं यहाँ से कहीं पलायन कर जाए, बहुत डरे सहमे हुए हैं। हमारी प्रशासन से यही मांग है यहाँ रात्रि गश्ती होना चाहिए। और बगल की ये कैंप क्या कर रही है ये एसपी साहब जाने और थाना प्रभारी जाने।
अभी अपराधी का मनोबल इतना बढ़ गया है जो मंदिर का ताला टूट जाता है, घर में भी लोग सुरक्षित नहीं होंगे।
बिल्कुल घर में भी सुरक्षित नहीं है, इसी से और ज़्यादा डर, डरे सहमे हुए हैं।
जी जी, मंदिर का ताला तोड़ दिया गया, हल्का भी अपराधी को डर नहीं हुआ, चोर को डर नहीं हुआ कि भगवान का हम आभूषण ले जाए।
किसी शटर, किसी दुकान का शटर तोड़ने में कितना उसको डर लगेगा। हम लोग बहुत ज़्यादा भयभीत हैं। बहुत ज़्यादा।
ओपी क्या कर रही है? जगन्नाथपुर ओपी तो आपके बगल में है।
ओपी क्या कर रही है तो क्या कर सकते हैं।
नहीं, आप यहाँ के लोकल हैं, यहाँ तो आपको पता होगा ना कि ओपी रात में गश्ती करती या नहीं करती। इन्होंने बताया कि गश्ती नहीं करती है। ओपी का काम क्या होता है? घर में, थाने में बैठकर सो जाना।
गश्ती रहती तो इस ढंग की घटना होती ही नहीं।
आप देख सकते हैं इसी मंदिर में चोरी हुआ है। चोर इतना हाई वोल्टेज चोर था जो मंदिर को भी नहीं छोड़ा। पुलिस का हल्का भी डर नहीं है इस बिरौल प्रखंड में चोरों को। कभी घर का ताला टूट जाता है, कभी कंप्यूटर दुकान का ताला टूट जाता है, आज मंदिर का ताला टूट गया। कितना लगभग बाबा आप थे यहीं क्या रात में कि घर पर थे?
हम्म, हम्म। नहीं यहीं पे नहीं घरे पर रहते हैं यहाँ पर तो कोई सोता नहीं है।
सुबह आपको पता चला, पुजारी हैं आप यहाँ।
हाँ सुबह हाँ सुबह आए खोलें तो पता चला जो भाई मंदिर का ताला टूटा हुआ है। उधर ये मेन गेट का फिर वो भगवान वाला गेट का दोनों का।
आजकल अभी बिहार की हम बात बता दें, बिहार में एक नया सिस्टम लागू हुआ है, दारूबंदी। हालांकि बिहार में 2016 से दारूबंदी है, लेकिन आप देखिएगा तो हर नुक्कड़ हर चौराहे पर होम डिलीवरी होता है दारू, और उसी के पीछे सारा पुलिसिया तंत्र लगा हुआ है। और दारू माफिया पकड़ाता नहीं है, लेकिन दो चार पीने वाले को पकड़ के खाना पूर्ति कर लेती है थाना। आज मंदिर में इसीलिए चोरी हो गया। अगर जनता की देखरेख में लग जाती थाना तो आज मंदिर में चोरी नहीं होती।
बिल्कुल सही बात है।
एसपी साहब से क्या मांग है?
एसपी साहब से हमारी मांग है, इससे पहले यहाँ एसआई एक हरेंद्र सिंह थे प्रभारी, ओपी प्रभारी, वो जब तक थे तब तक यहाँ कुछ क्राइम कम बिल्कुल नहीं के बराबर था। वो जिस दिन से गए हैं उस दिन से और ज़्यादा क्राइम बढ़ गई है। जब मंदिर हमारा सुरक्षित नहीं है तो हम लोग यहाँ कैसे सुरक्षित रहेंगे?
जिस दान पेटी से चोरी हुआ वो दान पेटी हमें दिखाइएगा।
बिल्कुल दिखाऊंगा।
आइए देख सकते हैं आप, जूम करके दिखा दे। वहाँ मुकुट था भगवान का, वो भी मुकुट नहीं है। आभूषण कुछ था वो भी नहीं है। और दान पेटी, एक दान पेटी यहाँ है, इसको भी तोड़ा गया। नज़दीक आके आप दिखाइए इसको, देखिए। नहीं भी तो दान पेटी तोड़ने में जिस तरह का दान पेटी है, इधर घुमा दीजिए ताला के साइड, जिस तरह का दान पेटी है तोड़ने में उसको समय लगा होगा, क्योंकि लॉक सिस्टम बना हुआ है, आप देख सकते हैं। इसको भी तोड़ा गया क्या? और मेन गेट का ताला, मेन गेट देख सकते हैं, मेन गेट का ताला भी टूटा है। ये ताला तो लगा हुआ दिख रहा है, ये नया लगा है और नया लगा है, ये भी टूट गया।
अभी लगा हुआ है ना, कल की कल की घटना लगाए हैं,
मात्र इसमें नज़दीक लाइए इसको, मात्र इसमें लगभग 10-15 रुपया बचा है, बाकी सारा उठाकर ले गया है। अब देख सकते हैं कितना पुराना दान पेटी है। यहाँ के लोग डरे से हमें है एक चोर से, आज चोरी किया है कल गोली आकर मारेगा, गोली आकर मार भी देगा, क्योंकि इतना मनोबल बढ़ गया, कुछ भी कर सकता।
मार सकता है, कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है।
जनता की क्या मांग है, आप लोगों की क्या मांग है, आप लोग क्या मांग है आप लोगों की?
यहाँ की पुलिसिया गश्ती टाइट होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ की प्रशासन प्रशासन नहीं है, सब बिकाऊ है। सब रात भर सोई रहती है, ठीक है ना, रात में दारू पीती है और सोई रहती है, भर दिन कोई काम नहीं, दारू वाले के पीछे पड़ी हुई रहती है। आज जी एक महीना पहले मेरी दुकान में चोरी हुई, जिसमें करीब पाँच लाख के संपत्ति ले गई, आज मंदिर में हो गई।
सारी रात भी दारू वाले की, यानी कंप्यूटर दुकान आपकी थी।
जी मेरी थी,
जी हाँ, ये शख्स सामने खड़े हैं जिनकी दुकान में चोरी हुई। अभी तक आपका केस का स्टेटस क्या है? अभी तक क्या कोई अपराधी पकड़ाया?
कुछ नहीं, कुछ पकड़ाने वाली नहीं है। आवेदन देने गए, वहाँ भी बरगलाया गया, रुक जाओ हम छानबीन कर रहे हैं अपने हिसाब से, लेकिन कुछ नहीं किया गया।
यहाँ आवेदन लिया ही नहीं गया, बोला अपने हिसाब तहकीकात करते हैं, इसके बाद हम देखेंगे।
आवेदन लिया ही नहीं गया।
इसके बाद हरिंदर सिंह यहाँ से चले गए। आए दिन यहाँ घटना होती रहती है। हम लोग की गश्ती चाहिए, हम लोग सुरक्षित नहीं है यहाँ, नहीं तो हम लोग को पलायन करने पे मजबूर होना पड़ेगा। हम लोग यहाँ से छोड़ के चले जाएंगे जब हम लोग सुरक्षित नहीं है। हम लोग के
चोर कितना लैपटॉप था आपकी दुकान
दो लैपटॉप थी, दो डेस्कटॉप थी, तीन कैमरा था, मोर्फो मंत्रा जो भी बायोमेट्रिक डिवाइस होता है सीएससी सेंटर में जी, सीएससी सेंटर में जो भी उपकरण होती है सारा का सारा ले गया, कुछ नहीं हुआ, जी।
में? दो ढाई लाख का गया, अभी तक उसका कुछ नहीं हुआ, बात को दबा दिया गया।
और भी टाल मटोल प्रशासन की जो काम है टाल मटोल करना, वो टाल मटोल कर रही है।
यहाँ भी एक दिन पहले चोरी हुआ, एक दिन पहले ना, एक दिन पहले चोरी हुआ।
एक दिन पहले हुआ है।
आप सोच सकते हैं मात्र दो कदम की दूरी पर जगन्नाथपुर ओपी है और थाना अभी तक आई नहीं। अभी जस्ट पाँच मिनट पहले आई और क्या बोल के गई?
बोल के गए ठीक है मैं देखता हूँ, आ रहा हूँ थोड़ा देर में, फिर हम पता लगाता हूँ, बस इतना ही कहकर चली गई।
बगल में ओपी है, आ रहा हूं, देखता हूं, पता लगाता हूं। हालांकि बगल में मंदिर है, बगल में ओपी है, हालांकि यहाँ पर हमेशा एक चौकीदार को रहना चाहिए कि नहीं
बिल्कुल चौकीदार को रहना चाहिए। चौकीदार को जब सुबह में यहाँ बुलाया गया तो चौकीदार जब आए यहाँ सुबह में, चौकीदार साहब बोले क्या जो बजरंगबली कहाँ चले गए थे, बजरंगबली खैनी खाएंगे, बजरंगबली चाय पिएंगे, इस तरह का भाषा नास्ती बात वाला बात करने लगा।
नास, नास्तिक वाला बात करने लगे।
पब्लिक यहाँ बड़ा मूवमेंट खराब हो गया। फिर किसी तरह उसको समझा बुझा करके शांत किया गया। चौकीदार यहाँ से भाग गया। यहाँ का यही स्थिति है। लास्ट में कल कल शाम में छोटा बाबू आए, छोटा बाबू बोले ठीक है आज से यहाँ रात्रि गश्ती होगा, लेकिन अभी आज रात भी कोई गश्ती नहीं हुआ। सब पुलिस
यानी इससे इससे पहले भी चोरी हुआ था ना, यानी आज मंदिर में हुआ तो उनका आंख खुल रहा है कि रात गश्ती हो।
इससे पहले भी चोरी हुआ था, रात गश्ती होगा, इससे पहले सोए हुए थे।
इससे पहले क्या कर रहे?
उनको इस सबसे कोई रात में तो एक भी पुलिस यहाँ हम लोग को आज तक नहीं मिले हैं कभी घूमते हुए।
दारू का ट्रक तो दिखता होगा।
हाँ, ट्रक देखता है रात को इस चौक से हट करके कहीं खड़ा होकर के ट्रक वाले लोगों को पकड़ते हैं, लेकिन इस चौक का कोई सुरक्षा नहीं है, बगल में है कोई सुरक्षा नहीं है।
तो एसपी साहब से इतनी ही मांग है कि अपना पुलिसिया तंत्र को ठीक करे। Darbhanga जिला की जो पुलिस है बहुत चरमरा गई है, उस चरमराई पुलिस को अपने स्तर से देखकर ठीक करें और रात की गश्ती करें। सिर्फ दारू ही पकड़ने से इस गरीब जनता का भला नहीं होने वाला है। गरीब जनता पर भी ध्यान देना पड़ेगा, चोर उचक्का को भी पकड़ना पड़ेगा।